हेलो साथियों, नमस्कार। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि RO/ARO की जो परीक्षा है uppsc कराती है और uppsc ने RO/ARO के पैटर्न में एक बड़ा बदलाव किया है। उस बदलाव को हम अभी देखेंगे और ये आधिकारिक खबर आ चुकी है। और जैसा हमने पहले बोला था आपको एक वीडियो के माध्यम से कि ये होने वाला है, वो हुआ वही है। उसी तरीके से अब जो है आपका एग्जाम होने वाला है, एग्जाम के पैटर्न में बदलाव हो गया है। हम पहले ये देखते हैं कि हमारा एग्जाम का पैटर्न पहले कैसा था और फिर बाद में हम ये बताते हैं कि अब क्या हो गया है। आपको पता है कि पहले जो RO/ARO का एग्जाम होता था, खासतौर पर प्रारंभिक परीक्षा, सो प्रारंभिक परीक्षा के बारे में ही बदलाव है। मुख्य परीक्षा एज it is है, जैसी थी वैसे ही रहेगी। अभी प्रारंभिक परीक्षा के संदर्भ में बात करें तो प्रारंभिक परीक्षा आपको पता है कि एक ही दिन में दो पेपर कराए जाते थे। एक होता था जीएस का और एक होता था हिंदी का। तो आपके लिए पहला पेपर जो है आपका जीएस का होता था और जीएस के पेपर के बाद आपको कुछ गैप मिलता था। ठीक, जीएस 140 नंबर का पेपर होता था, 140 क्वेश्चन पूछे जाते थे और 140 में से आपको जो है इसमें कुछ क्वेश्चन रीजनिंग के भी होते हैं, तो टोटल 140 क्वेश्चन ये जीएस में आते थे। ठीक है, उसके बाद कुछ गैप होता था कुछ समय का और उसके बाद आपका होता था हिंदी का पेपर। <clears throat> Hindi का पेपर होता था और इसके लिए 1 घंटे का समय दिया जाता था, इसके लिए 1 घंटे का समय दिया जाता था और इसके लिए 2 घंटे का समय दिया जाता था। ठीक, अब इन लोगों ने क्या किया है कि इस गैप को खत्म कर दिया है। ये जो गैप बीच में मिल रहा था आपको, इसको खत्म कर दिया है। अब जैसे मैंने आपसे बोला था कि दोनों ही पेपर एक साथ होंगे, इसका तात्पर्य यह है कि अब 3 घंटे का आपका पेपर होगा टोटल। ठीक है, 3 घंटे का एक साथ आपको पेपर मिल जाएगा और इस प्रश्न पत्र में अब 200 क्वेश्चन होंगे सीधे। ठीक, हिंदी का अलग से पेपर नहीं, अलग से नहीं रहेगा, उसी पेपर में रहेगा। ठीक, तो 200 क्वेश्चन एक साथ रहेंगे और इनके लिए आपको 3 घंटे में करना है, 3 घंटे में। तो 3 घंटे का पेपर अब हो गया है। अब इसकी आधिकारिक पुष्टि मैं आपको कर देता हूं। ये हमारी Uttar Pradesh public service commission की वेबसाइट है, आप देख रहे हो, और इस पे आप देख रहे हो कि ये नोटिस बोर्ड आप देख पा रहे होंगे कि ये एक नोटिस बोर्ड वाला सेक्शन होता है। इस नोटिस बोर्ड वाले सेक्शन पे हम जाएंगे तो सबसे पहले ऊपर भी आपको दिख रहा होगा, मैं इसको थोड़ा और जो है जूम कर देता हूं, तो देखिए ये आया, यह है आपको RO/ARO 2023 के संदर्भ में, यानी जो 2024 को होना है, 12-22 दिसंबर को होना है एग्जाम, उसी के संदर्भ में ही है। ठीक है, तो इसको मैं कर लेता हूं ओपन। ठीक, इसको ओपन कर लेता हूं और ये आ गया। आज तारीख है 30 सितंबर और 30 सितंबर की ये खबर है, है ना। यदि मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो ये आप देख रहे होंगे कि 30 सितंबर की ये खबर है, यानी आज की खबर है, अभी हाल में ही खबर आई है, कुछ समय पहले ही नोटिस आया है। ठीक, अब इसमें हुआ क्या है, एक शुद्धि पत्र इन्होंने जारी किया है। ठीक, एक करेक्शन लेटर एक तरीके से कह सकते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से। और इन्होंने बताया है कि जो विज्ञप्ति आई थी 9/10/2023 को ही इसका विज्ञापन आया था, आपको पता होना चाहिए।
और तो अब इसकी परीक्षा जो है प्रारंभिक परीक्षा किस तरीके से होगी ये इन्होंने बता दिया है। देखो इन्होंने बोला कि प्रश्न पत्र का नाम जो था है ना वो सामान्य अध्ययन एवं सामान्य हिंदी अब कर दिया गया है, ठीक। और प्रश्न बहुनिष्ठ होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस ही पूछे जाएंगे। और प्रश्न पत्र की संख्या यानी कि आपको केवल एक ही पेपर मिलेगा। पहले आपको 2 पेपर मिलते थे, एक जीएस का अलग से, एक हिंदी का पेपर अलग से मिलता था। अब आपको दोनों एक साथ, मतलब उसी पेपर में सीधे सीधे 200 क्वेश्चन टाइप होंगे, ठीक है। सो 200 क्वेश्चन यानी प्रश्न पत्र की संख्या अब एक होने वाली, यानी 2 नहीं होंगे, एक प्रश्न पत्र होगा। प्रश्नों की संख्या 200 होने वाली है, जिसमें हमने बताया आपको कि सामान्य हिंदी जो है, सामान्य हिंदी के 60 प्रश्न होंगे और सामान्य अध्ययन के 140 प्रश्न होंगे, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक। तो 140 प्रश्न सामान्य अध्ययन के होंगे और हिंदी के 60 प्रश्न होंगे। इस तरीके से 200 प्रश्न आपके ये हो जाएंगे। अब यहाँ पे महत्वपूर्ण बात कहाँ पे आप देखोगे समय है ना, कितना समय आपको मिलने वाला है इस एग्जाम को देने में। तो आपको 3 घंटे का समय मिलेगा, है ना, और 200 पूर्णांक है यानी 200 नंबर का पेपर है। और प्रश्न पत्र पर जो है हर एक प्रश्न के लिए एक नंबर दिया जाएगा, जो पहले होता था, इसमें कोई नई बात नहीं हुई, ठीक है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हुई। उसके बाद अभी देखो मुख्य परीक्षा के संदर्भ में ये बोला गया है, है ना, कि मुख्य परीक्षा जो है यथावत रहेगी, जैसे पहले होती थी है ना वैसी ही रहेगी। याद रखने वाली बात है, जिस तरीके से पहले होती थी वैसे ही मुख्य परीक्षा रहेगी। और ये परीक्षा नियंत्रक जी की तरफ से ये जारी किया गया है ये लेटर या ये शुद्धि पत्र। सो अब हमें इस हिसाब से तैयारी करना है कि जब भी आप टेस्ट सीरीज लगाओ या कुछ इस तरीके से करो कि 3 घंटे में आप प्रॉपर कर पाओ। 3 घंटे बैठने की आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको एक सिटिंग में ही पेपर देना है 3 घंटे में, ठीक है। और यही मैंने बोला था, याद होगा आप लोग यूट्यूब पे बहुत सारा कमेंट करते हैं इधर उधर क्या क्या करते थे, लेकिन यहाँ पे जो हम जानकारी आपको देते हैं वो सटीक जानकारी देते हैं। अब आप सोच रहे हो कि सर आपने तो ये भी बोला था कि ये 2 चरणों में होगा या 3 चरणों में एग्जाम होगा। मैं आपको बताऊं कि अभी आप सभी लोगों की ये विजय हुई है एक तरीके से कि आप लोगों ने बहुत सारे लेटर लिखे कमीशन के पास, कम से कम कमीशन और आयोग के पास और साथ साथ में प्रशासन के पास कम से कम 70,000 से ज़्यादा मेल, ईमेल और ट्वीट ये सब चीज़ें गई हैं। और इसकी वजह से प्रशासन पे भी दबाव पड़ा है कि ये पेपर एक ही बार में कराया जाए, ठीक है। तो एक ही दिन ये पेपर कराया जाएगा, ये बात मान लीजिए 22 तारीख को ये पेपर कराया जाएगा और ये यथावत 22 तारीख को ही होगा, इसमें कोई टलने की कोई संभावना नहीं है। सो 22 दिसंबर के हिसाब से ही तैयारी करें। यूपीपीसीएस का पेपर टल गया है, ये भी मैं बता देता हूं आपको, अब उसके लिए निश्चिंत रहिए, लेकिन इसके लिए अभी लग जाइए। सो उम्मीद है कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी। यदि आपने अभी तक RO ARO के लिए डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। Exam Drishti ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर के डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम RO ARO के लिए प्रॉपर बैच चल रहा है, RO ARO PT plus mains का कंप्लीट बैच चल रहा है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर आपको रिवीजन करना है, सुपर फास्ट रिवीजन करना है, तो अर्जुन बैच ज्वाइन कर सकते हो और उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है एप्लीकेशन की, तो वहाँ से आपको सारे कोर्सेज दिख जाएंगे। तो आपको ये जानकारी हमने आपसे पहले भी दी थी कि ऐसा होने वाला है और वैसा ही हुआ है, ठीक है। तो कुछ भरोसा आपको करना पड़ता है और कुछ पुख्ता खबरें होती तभी हम आपके लिए बताते हैं बातें। और बाकी देखते रहिए, Exam Drishti को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आपको सबसे सटीक जानकारी चाहिए होती है तो। ठीक है, धन्यवाद, नमस्कार।